गुड इवनिंग दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत करते हैं अपने चैनल AMU CLASSES पे, जहां पे आप पढ़ते हैं TGT PGT कला से संबंधित बेहतरीन प्रश्नों की सीरीज। और कल हमने गणतंत्र दिवस के अवसर पर प्रश्नों की एक बेहतरीन सीरीज डाली थी, जिसको आप सभी लोगों ने बेहद प्यार दिया, सम्मान दिया कमेंट्स के द्वारा, लाइक के द्वारा। तो आप सभी का धन्यवाद। और चैनल के उन साथियों को मैं ये कहना चाहूँगा जो नए जुड़े हैं, बेल आइकन जरूर दबाएंगे सब्सक्राइब के साथ, और प्लेलिस्ट में आपको पुरानी वीडियो मिलेगी जहां आप आसानी से देख सकते हैं। कुछ प्रश्न ऐसे हैं जिनको जो है बाई फॉल्ट हो चुका है, तो जब भी उस पर जाइएगा तो उसको क्लियर कर लीजिएगा बाद में कमेंट्स के द्वारा, क्योंकि आगे वीडियो में मैंने उसको क्लियर कर दिया है। ठीक है, तो पहले ही बता दे रहा हूँ, उसको बाई फॉल्ट समझिएगा जिसको बाद में क्लियर किया गया। तो चलिए इन्हीं बातों के साथ आज शुरू करते हैं प्रश्नों के कुछ और सीरीज, और जिक्र करेंगे कल के प्रश्न का, और जिक्र करेंगे उस कमेंट्स का जो रिंकू पाल जी ने किया था, जिनको क्वेश्चन नंबर 21 समझ में ही नहीं आया था, उसका भी जिक्र हम करेंगे। तो सबसे पहले शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न जो आपके स्क्रीन पे है। प्रश्न का कहना है, कनिष्क की मूर्ति किस काल में बनी थी? पहला प्रश्न आज की सीरीज का, और प्रश्न पहला है कि कनिष्क की जो मूर्ति है वो काल में बनी थी किसके? ठीक है, गुप्त काल के, मौर्य काल के, शुंग काल के या कुषाण काल के, इनमें से किनका काल रहा जो कनिष्क की मूर्ति बनी थी उस समय? ठीक है, पहला प्रश्न, और पहले प्रश्न का हमारा जो सही जवाब होगा मित्रों वो हो जाएगा डी, कुषाण काल। किसके काल में? कुषाण काल। ठीक है, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या 2 देखेंगे आप। दूसरा प्रश्न आपके स्क्रीन पे है मित्रों, और दूसरा प्रश्न हमारा पूछ रहा है, वैदिक कालीन चित्रकला के अवशेष कहाँ पाए जाते हैं? वैदिक कालीन चित्रकला के जो अवशेष हैं वो पाए जाते हैं कहाँ? ठीक है, एलोरा में, जोगीमारा में, अजंता में या मोहनजोदाड़ो में। वैदिक कालीन यानी वैदिक कालीन जो दौर चल रहा था, वैदिक के कालीनों का जो वैदिक कालीन जो दौर चल रहा था, उस समय चित्रकला के जो अवशेष हमें मिलते हैं वो जिस जगह से मिलते हैं उस जगह का नाम पूछ रहा है। दूसरा प्रश्न, कमेंट्स करते जाइए, लाइक करते जाइए, शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करिए ताकि बाकी लोग भी जुड़ें, और रेगुलर वीडियो को पूरा देखते रहिए। तो मित्रों दूसरा प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा जोगीमारा की गुफा। वैदिक कालीन अवशेष चित्रकला के जहां प्राप्त हुए वो थी जोगीमारा की गुफा। बढ़ेंगे तीसरे प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या 3, तीसरा प्रश्न मित्रों कह रहा है, सन सोलह सौ उनचास में चित्र रामायण के चित्रकार हैं, यानी सोलह सौ उनचास में रामायण के चित्रकार के रूप में चित्रित करने वाले कौन चित्रकार हैं? चित्र को, यानी रामायण के चित्र को चित्रित करने वाले चित्रकार सोलह सौ उनचास में, उस चित्रकार का नाम बताना है आपको। क्या वो मनोहर थे, साहिबदीन, कालूराम या डालूराम? तो मित्रों कमेंट्स करते जाइए फटाफट। आज भी देखिए अपने टेस्ट सीरीज में कितने चलते हैं आप। कल का भी परफॉर्मेंस आपका बहुत अच्छा था और मेरे द्वारा पूछा गया प्रश्न भी जो है बहुत अच्छा आंसर कई लोगों का रिस्पांस रहा है। और आज का प्रश्न मैंने रिसेंटली प्रश्न लिया है और देखते हैं कि उस रिसेंटली अपडेट में कितने लोग अपडेट हैं, ठीक है। और मैं यही कहूँगा कि उस प्रश्न का उत्तर बिना किसी गूगल सर्च किए पहले आंसर दे लीजिएगा, तब आप गूगल गूगल पे जाइएगा। बिल्कुल ईमानदारी से आज आपको उस प्रश्न का आंसर देना है, याद रखिएगा, ठीक है। तो चलिए तीसरा प्रश्न, और इसका सही जवाब हमारा हो जाएगा मित्रों मनोहर। सोलह सौ उनचास में चित्र रामायण के चित्रकार जो थे वो थे मनोहर, ठीक है। बढ़ते हैं हम चौथे प्रश्न की तरफ मित्रों, प्रश्न संख्या चार देखिएगा। चौथा प्रश्न क्या कह रहा है, भारतीय चित्रकला की परंपरा किस काल से आरंभ हुई? आ, थोड़ा सा देखिएगा इसमें मिस्टेक हुआ है लिखने में, टाइपिंग के। भारतीय लघु चित्रों की परंपरा यहाँ होगी। भारतीय चित्रकला में जो ऑप्शन होगा वहाँ एक चीज और होगा, ध्यान से देख लीजिएगा, यहाँ लिख देता हूँ लघु चित्रों, ठीक है। ये शब्द वहाँ मिस हो गया है, टाइपिंग मिस्टेक में ध्यान नहीं आया। भारतीय लघु चित्रों की चित्रकला की जगह क्या होगा, भारतीय लघु चित्रों की परंपरा किस काल से आरंभ हुई, यानी किसका काल, कौन सा काल चल रहा था जिसमें भारतीय लघु चित्रों की परंपरा जो है, यानी परंपरा की शुरुआत हुई कि ये परंपरा हमारी इस तरह से शुरुआत हम लोग नया परंपरा एक करेंगे, ठीक है। जैसे कि आज के ज़माने में लोग नए नए परंपराओं को कुछ देते हैं कि हमारी फैमिली में यही परंपरा है, तो उसी तरह से तो वो मुगल काल था, पूर्व मध्यकाल था, उत्तर मध्यकाल था या वैदिक काल था, इनमें से वो कौन सा काल था जहाँ पे लघु चित्रों की भारतीय परंपरा की शुरुआत हुई थी? तो मित्रों चौथा प्रश्न और हमारा इसका सही जवाब हो जाएगा उत्तर मध्यकाल। उत्तर मध्यकाल में भारतीय लघु चित्रों की परंपरा की शुरुआत हुई, ठीक है। तो चित्रकला की जगह लघु चित्र है, ध्यान दीजिएगा। आइए पांचवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। आज कुछ पाश्चात्य से भी एक दो प्रश्न हमने ले लिया है। पांचवा प्रश्न कह रहा है कि पागल हत्यारा नामक प्रसिद्ध चित्र किसका है? पागल हत्यारा, चित्र का नाम है और ये एक प्रसिद्ध चित्र है और इस चित्र को किसने बनाया है ये पूछ रहा है। और इसका उत्तर देने से पहले कल का कमेंट्स लूंगा और कमेंट्स मैं उनका लूंगा जिनका जो है कंफ्यूजन दूर करना है। कमेंट्स था रिंकू पाल, आईडी थी उनकी रिंकू पाल, जो भी हो, मेल हो या फीमेल हो। उनका कहना था कि सर 21 नंबर प्रश्न जो आपने पूछा था हमसे, हम लोगों से, वो हमें समझ में ही नहीं आया। ठीक है, जबकि मैंने प्रश्न क्या पूछा था, मैंने प्रश्न पूछा था कि ब्रह्मा जी के अनुसार, ठीक है, किसकी रचना सृष्टि का पहला चित्र है, यही हमारा प्रश्न था। और उसमें जो है उसका सही आंसर जो होगा डी यानी नग्नजीत, आंसर जो होगा उसका सही आंसर नग्नजीत। लेकिन यहाँ इनको इनका सवाल था कि सर हमको समझ में नहीं आया, तो हम किस लिए हैं, हम आपको समझाएंगे, आपको अगर समझ में नहीं आया तो। तो रिंकू पाल जी सबसे पहले तो उसको समझने के लिए एक छोटी सी उस पर कहानी है, वही जानना है आपको। और मैं चाहता हूँ कि इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, थोड़ा सा आप लोग सुन लीजिए इसका उत्तर देने से पहले कि चित्र लक्षण की रचयिता जो है वो राजा नग्नजीत को ही माना जाता है। सबसे पहली बात तो ये है, क्योंकि ठीक है, क्योंकि पौराणिक जो पौराणिक जो दौर था उसमें एक कथा के अनुसार ये था कि जो नग्नजीत थे उनका नाम था भयजीत। क्या था? भयजीत, यानी नग्नजीत का पहले जो नाम था वो था भयजीत। और उनका एक पुत्र था जिसकी अचानक असमय जो है मृत्यु हो गई। ठीक है, तो मृत्यु होने के पश्चात राजा को बड़ा दुख लगा और उन्होंने जो है अपने पुत्र को जीवित करने का प्रण किया और उसके लिए उन्होंने तपस्या करना शुरू कर दिया। ठीक है, तो तपस्या करने के दौरान जो है ब्रह्मा उनसे प्रसन्न हुए और वो जो है आए और उन्होंने उनसे जो है कहा कि अपने बच्चे को जन्म की मतलब जीवित कर दीजिए। तो ब्रह्मा जी ने कहा कि ठीक है, मैं जीवित कर दूंगा अगर तुम जो है उसका मृत चित्र बना दो। तो भयजीत ने जो है अपने बच्चे का क्या किया, मृत यानी मरा हुआ चित्र बनाया, जिसको देखकर ब्रह्मा बहुत खुश हुए। ठीक है, और उन्होंने उनके बच्चे को जीवन दान दे दिया। ठीक है, ध्यान से समझिएगा, यही इस पे कहानी है, इसकी वजह से क्यों इनको कहा गया पहला चित्रकार। तो राजा जो है बहुत जो है प्रसन्न हुए और ब्रह्मा जी ने उन्हें कहा उनसे कि तुमने जो है नग्न प्रेतों पर विजय प्राप्त की है। यानी ब्रह्मा जी का कहना है कि नग्न प्रेतों मतलब कि जो है मरा हुआ मृत शरीर है, नग्न प्रेतों पे तुमने जो है विजय प्राप्त की है, इसलिए आज से तुम्हारा नाम भयजीत की जगह नग्न नग्नजीत रखा जाता है और तुम्हारा यह रचना सृष्टि का पहला चित्र होगा। ठीक है, इसलिए वो प्रश्न मैंने पूछा था। तो उम्मीद करता हूँ कि रिंकू पाल जी को इतनी कहानी के बाद पूरी बात समझ में आ जाएगी कि क्यों कैसे उनको कहा गया। ठीक है, तो चलिए इन्हीं बातों के साथ पांचवें प्रश्न का राइट आंसर देखते हैं। तो हो जाएगा जेरिको, पागल हत्यारा जेरिको का चित्र है। ठीक है, और उम्मीद करता हूं कि किस नंबर का जो डिफाइन मैंने किया है बाकी सब लोग को भी जो है पसंद आएगा और उसे याद रखिएगा कि कैसे उनको पहला चित्रकार कहा दिया ब्रह्मा ने। आइए छठे प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। श्रीमती मिलवार्ड शांति निकेतन में किस विषय के शिक्षा देने आई थी? देखिएगा, मिलवार्ड नाम था उनका, और वो शांति निकेतन आई थी एक विषय की शिक्षा देने, यानी किस विषय की शिक्षा देने शांति निकेतन में वो आई थी? चित्रकला की, मूर्तिकला, वाटिक कला या स्थापत्य कला। कोलकाता के में जो शांति निकेतन इस समय है, जो कि मशहूर है शांति निकेतन, और कला के क्षेत्र में काफ़ी ख्याति है उसकी, तो उस शांति निकेतन में विषय के रूप में शिक्षा देने आई थी श्रीमती मिलवार्ड। वो कौन से फील्ड में यानी किस विषय पर शिक्षा देने आई थी इसमें से, ये पूछ रहा है हमारा प्रश्न। ठीक है, तो मित्रों छह नंबर प्रश्न और इसका सही जवाब हो जाएगा आपका मूर्तिकला की। कौन सी शिक्षा देने आई थी? मूर्तिकला की शिक्षा देनी थी। इसके अलावा श्रीमती मिलवार्ड के अलावा एक और आई थी उनके साथ जो थी फिलपेंट। ठीक है, क्या नाम था उनका? उनका नाम था फिलपेंट, कुमारी फिलिपेंट। ठीक है, कुमारी फिलिपेंट और मिलवार्ड, ये दोनों जो है चित्रकला शांति निकेतन में मूर्तिकला की शिक्षा देने के लिए आई थी। तो इसका राइट आंसर भी हो जाएगा। चलिए सातवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या सात देखेंगे आप। सातवें प्रश्न का कहना है, कला का कौन सा आंदोलन गति पर आधारित है? कला का कौन सा आंदोलन गति पर आधारित है? गति पर आधारित है कला का कौन सा आंदोलन? भविष्यवाद, दादावाद, किरणवाद, प्रभाववाद। कौन सा वाद गति पर आधारित है कला का? सातवां प्रश्न बेहतरीन प्रश्नों की सीरीज में सातवें प्रश्न पे है और ड्राफ्ट करते जाइए उत्तर मेरे कमेंट से पहले, और देखिए आज के टेस्ट सीरीज का कितना है आज भी आपका स्पीड। और जो प्रश्न मैं आज पूछूंगा, मैं पहले ही कह चुका हूं, ईमानदारी के साथ उस प्रश्न को मित्रों, ईमानदारी सब समझते ही होंगे आप, ईमानदारी से पहले उस प्रश्न का आप लोग उत्तर दीजिएगा, उसके बाद अगर गूगल सर्च करिएगा कि मैं सही हूँ कि गलत हूँ। ठीक है, क्योंकि मैं कल उसका जो है जिक्र कर दूंगा, लेकिन आपको ईमानदारी के साथ करना, इसे याद रखिएगा। आज का जो मैंने प्रश्न डाला है जो आपसे मैं पूछने वाला हूँ, तो सातवां प्रश्न और इसका सही जवाब आपका हो जाएगा भविष्यवाद। क्या होगा? भविष्यवाद। आइए प्रश्न संख्या आठ देखेंगे। आठवां प्रश्न कह रहा है, दुर्लभ तिब्बती थक्का के लिए विख्यात है। दुर्लभ तिब्बती थक्का के लिए विख्यात है कौन सा संग्रहालय? नालंदा संग्रहालय, राष्ट्रपति संग्रहालय, सारनाथ संग्रहालय या इलाहाबाद संग्रहालय। दुर्लभ तिब्बती थक्का इसके लिए प्रसिद्ध है कौन सा संग्रहालय? ठीक है, ये पूछ रहा है हमारा प्रश्न। प्रश्न संख्या आठ और इसका सही जवाब हमारा मित्र हो जाएगा डी, इलाहाबाद संग्रहालय।
आगे बढ़े, प्रश्न संख्या नौ की तरफ बढ़ेंगे। नौ नंबर प्रश्न देखिएगा, ये भी एक अपने आप में रिसेंटली प्रश्न है, बहुत सुंदर प्रश्न है। प्रश्न का कहना है कि कलाकार सतीश गुप्ता के साथ मिलकर किसने सहरचित कलाकृति बनाई। सतीश गुप्ता जो कलाकार हैं उनके साथ मिलकर सहरचित कलाकृति बनाने वाले इनमें से कौन है? सलमान खान जो फिल्म इंडस्ट्री से ताल्लुक़ रखते हैं, नरेंद्र मोदी जो आपके प्रेजेंट टाइम के अभी पीएम हैं, ममता बनर्जी जो पश्चिम बंगाल की हैं, और अखिलेश यादव जो पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं हमारे यूपी के। तो इनमें से वो कौन शख्स है जिसने सतीश गुप्ता के साथ मिलकर सहरचित कलाकृति बनाई? पहला तो प्रश्न ये पूछ रहा है, उसके बारे में एक जानकारी थोड़ा सा छोटा सा और दूंगा मैं आपको इसका उत्तर देने के बाद। तो मित्रों, कला का टीचर बनना और उसके लिए तैयारी करने के लिए आपको जो है कला से संबंधित अपडेट होना पड़ेगा। हमेशा कला से संबंधित अपडेट हमेशा रहिए, तभी जाके आपको रिसेंट क्वेश्चन जो है मिलेंगे और रिसेंट क्वेश्चन की आपकी तैयारी होगी। तो अपडेट रहा करिए, एक्टिव रहा करिए। कला की तैयारी का यही तरीका होता है, क्योंकि जब भी पूछेगा रिसेंटली प्रश्न अगर उठा के पूछ दिया तो फिर आप जो है मात खा जाएंगे। ठीक है, तो नौ नंबर प्रश्न और इसका सही जवाब हमारा जो होगा वो हो जाएगा माननीय नरेंद्र मोदी जो हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं, उनके साथ मिलकर सहरचित कलाकृति बनाई थी सतीश गुप्ता ने। और एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि एक प्रदर्शनी में जिस सह कलाकृति को सतीश गुप्ता के साथ माननीय नरेंद्र मोदी जी ने मिलकर बनाया था, उसको 1.30 करोड़ में बिकी थी। वो क्या बोली लगी थी? 1.30 करोड़ में वो एक प्रदर्शनी में उसकी बोली लगी थी। ठीक है, तो नौ नंबर का राइट आंसर बी। प्रश्न संख्या दस पे बढ़ेंगे। दस नंबर प्रश्न आप लोग देखिए क्या कह रहा है। दस नंबर प्रश्न का कहना है, प्रगतिवादी समूह की पहली प्रदर्शनी का आयोजन सात जुलाई उन्नीस सौ उनचास को कहाँ हुई? पहली प्रदर्शनी प्रगतिवादी समूह की सात जुलाई उन्नीस सौ उनचास को, जगह पूछ रहा है जहां हुई। क्या वो कोलकाता था, दिल्ली था, मुंबई था या लखनऊ था? ठीक है, तो प्रश्नों की सीरीज में धीरे धीरे आप प्रश्न संख्या दस की तरफ बढ़ चुके हैं और इस टेस्ट को आपको ही जो है अपडेट करना है कि कितना सही जाते हैं। आपका ही प्यार, आपका ही कमेंट्स, आपका ही लाइक इस चैनल को एक अच्छे मुकाम पे पहुंचाएगा। बाकी लोगों को जोड़ने के लिए प्रेरणा आप ही बनेंगे और आपसे ही हम हैं और आप हैं तो हम हैं, हम हैं तो आप हैं। तो इसलिए एक दूसरे का साथ देते चलते हैं और कामयाबी की तरफ आने वाले भविष्य के बढ़ते हैं मित्रों। तो हम इन्हीं बातों के साथ प्रश्न संख्या दस का उत्तर देखेंगे तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, मुंबई।
1949 7 जुलाई को पहली प्रदर्शनी प्रगतिवादी समूह की जहां हुई थी वो जगह थी मुंबई। ग्यारह नंबर प्रश्न देखेंगे, प्रश्न संख्या ग्यारह। प्रश्न संख्या ग्यारह कहना है कि शाहजहां का तुलादान ये एक चित्र है और किस चित्रकार ने इसे बनाया है? शाहजहां का तुलादान, इस चित्र को क्या बिशनदास ने बनाया, फारूख बेग, देखिएगा वेद नहीं है बेग है, फारूख बेग ने बनाया, अबुल हसन जी ने या आकारीजा। मुगल काल का इनमें से वह कौन सा चित्रकार है जिसने शाहजहां का तुलादान चित्र नामक चित्र बनाया? ठीक है, ग्यारह नंबर प्रश्न यही है, मुगल शैली से संबंधित ये प्रश्न है और इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा अबुल हसन। क्या होगा? अबुल हसन। छः बजे टेलीग्राम पे प्रश्न जाता है, जो आज भी मैंने वो प्रश्न डाल दिया है, एक बहुत अच्छे प्रश्न डाला है और आपके रिस्पांस भी बहुत अच्छे आते हैं, तो वहाँ जो नए हैं वो टेलीग्राम डाउनलोड करके ज्वाइन हो जाए, वहाँ आपको वो प्रश्न मिलेगा। ठीक है, बारह नंबर प्रश्न को देखिए, प्रश्न संख्या बारह क्या कह रहा है? बारह बारह नंबर प्रश्न कह रहा है कि किस मिनिएचर पेंटिंग में अलंकृत बॉर्डर का प्रयोग किया गया? मिनिएचर पेंटिंग है जिसमें अलंकृत बॉर्डर का यूज किया गया। कौन सी मिनिएचर पेंटिंग में अलंकृत बॉर्डर का यूज किया गया, प्रयोग किया गया, इस्तेमाल किया गया? मुगल शैली में, राजस्थान में, गढ़वाली में या पहाड़ी कला में? कौन सा दौर का कला था जिसमें मिनिएचर पेंटिंग में मिनिएचर पेंटिंग में अलंकृत बॉर्डर, ध्यान ध्यान रखिएगा कॉमन पॉइंट है अलंकृत बॉर्डर, ठीक है, यूज किया गया। बारह नंबर प्रश्न का यही पूछना है और इस प्रश्न का हमारा जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा मुगल काल में। कौन से समय में? मुगल के समय में मिनिएचर पेंटिंग में अलंकृत बॉर्डरों का प्रयोग किया गया। ठीक है, तेरह नंबर प्रश्न देखिए, प्रश्न संख्या तेरह। तेरह नंबर प्रश्न को ध्यान से देखिएगा। प्रश्न कह रहा है कि किस ग्रंथ के चित्र कहानी धूर्त लोमड़ी है, यानी किस ग्रंथ का जो चित्र चित्र यानी कहानी का जो चित्र है वो एक धूर्त लोमड़ी है, किस ग्रंथ का? ठीक है, किस ग्रंथ का कहानी चित्र है धूर्त लोमड़ी? बाबरनामा का, शाहनामा, पंचतंत्र या हमजानामा। ठीक है, और इसी इन्हीं में से किसी जिस ग्रंथ का ये कहानी है धूर्त लोमड़ी, इसी का मर्तबान जो है आपको चित्रित बना देखने को मिलेगा लोथल में।
ठीक है, लोथल जो गुजरात में है आपका, वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा इसका मर्तबान, यानी इससे इसके इस कहानी से संबंधित ये जो धूर्त लोमड़ी चित्र है ये आपको लोथल में देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ सवाल ये है कि किस ग्रंथ की कहानी है वो जिसमें चित्र है धूर्त लोमड़ी। ठीक है, ये है हमारा प्रश्न और उम्मीद करता हूँ कि ये प्रश्न आपको समझ में आ गया होगा और अगर समझ में आएगा तो उत्तर भी अच्छा ही आएगा और इसका राइट आंसर हमारा हो जाएगा पंचतंत्र। पंचतंत्र की कहानी है धूर्त लोमड़ी और इसी के मर्तबान पर आधारित जो चित्र धूर्त लोमड़ी बने हैं लोथल में आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, चौदह नंबर प्रश्न को देखिएगा। प्रश्न संख्या चौदह क्या कह रहा है? चौदह नंबर प्रश्न का कहना है मित्रों की कुतुब मीनार के समीप आयरन पिलर लौह स्तंभ, देखिएगा लौह शब्द छूट गया है, कुतुब मीनार के नजदीक आयरन पिलर स्तंभ यानी आयरन पिलर लौह, लौह शब्द है यानी लोहे का, ठीक है, लौह, आयरन पिलर लौह स्तंभ का निर्माण किसके, किसने करवाया था? ठीक है, समुद्रगुप्त ने, चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त द्वितीय या अशोक ने। तो दिल्ली में है आपका कुतुब मीनार, ये आपको पता ही है, दिल्ली में कुतुब मीनार और उसी कुतुब मीनार के समीप बना है आयरन पिलर लौह स्तंभ। लेकिन यहाँ सवाल ये है कि निर्माणकर्ता कौन है, किसने करवाया था, किसका शासक था उस समय इनमें से। तो चौदह नंबर प्रश्न और इसका सही जवाब हो जाएगा चंद्रगुप्त द्वितीय का। किसका? चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय का समय था जिन्होंने कुतुब मीनार के समीप नजदीक यानी आयरन पिलर लौह स्तंभ का निर्माण करवाया था। चलिए बढ़ते हैं पंद्रह नंबर क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या पंद्रह देखेंगे आप मित्रों। पंद्रह नंबर प्रश्न का पूछना है, बालों के चित्रण के लिए कौन सा कलाकार प्रसिद्ध है? बालों के चित्रण के लिए प्रसिद्धि रखता है एक कलाकार पाश्चात्य शैली का, पाश्चात्य दौर का, यूरोपीय शैली का, कौन सा है वो कलाकार? क्या वो ड्यूरर है, टीसीएन है, राफेल है या रूबेंस है? इनमें से वो कौन पाश्चात्य कला का कलाकार है जिसने प्रसिद्धि हासिल की है बालों के चित्रण के लिए? ठीक है, पंद्रह नंबर प्रश्न का यही पूछना है और इस प्रश्न का हमारा सही जवाब हो जाएगा ड्यूरर। ए राइट आंसर हो जाएगा। क्या? ड्यूरर। सोलह नंबर प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। प्रश्न संख्या सोलह। इस प्रश्न का उत्तर तो आप लोग बहुत जल्द दे देंगे, मुझे उम्मीद है पूरी। यामिनी रंजन राय की पेंटिंग किस माध्यम में बनी? यामिनी रंजन राय, इनकी जो पेंटिंग थी उस पेंटिंग का माध्यम क्या था, किस माध्यम में उनकी पेंटिंग बनी है? यामिनी रंजन राय एक मेल है, फीमेल नहीं है।
तो यामिनी रंजन राय जो है थे, उनकी पेंटिंग कौन से माध्यम में बनी है? आयल में, टेम्परा में, पेस्टल में या वास तकनीक में? ठीक है, पेंटिंग का माध्यम पूछ रहा है आधुनिक कलाकार यामिनी रंजन राय जी का, जो माध्यम उन्होंने पेंटिंग का लिया, बनाया। तो सोलह नंबर प्रश्न और इसका सही जवाब हमारा हो जाएगा टेम्परा में। किसमें? टेम्परा में। सत्रह नंबर प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे, प्रश्न संख्या सत्रह देखेंगे। सत्रह नंबर प्रश्न कह रहा है मित्रों, देहाती बांस से बनाई गई गाड़ी चित्रित है। देहाती बांस से बनाई गई गाड़ी कहाँ चित्रित है? रायगढ़ में, लिखुनिया में, मदसौर में या भीमबेटका में? ठीक है, देहाती बांस से बनाई गई गाड़ी पूछ रहा है कहाँ चित्रित है। प्रागैतिहासिक काल से संबंधित ये चित्र है देहाती बांस। आपको पता ही है देहाती बांस क्या होता है, और उससे बनी गाड़ी जो है वो चित्रित है जिस जगह पे, उस जगह का नाम बताना है। और कल एक कमेंट्स और था, जो एक मेल थे कोई, उनका कमेंट्स है कि सर जो प्रश्न आप पूछते हैं आखिरी में उसका आंसर बता दिया कीजिए। तो मुझे लगता है कि वो हमारे पूरे वीडियो को नहीं देखते हैं। अगर वो देख रहे होते तो उनका ये सवाल नहीं होता, क्योंकि पूरे वीडियो के दौरान अगले वीडियो में जो मैं प्रश्न बताता हूँ उसके अगले वीडियो में पाँच छः प्रश्न तक जाते जाते उस प्रश्न का उत्तर मैं डिस्कस कर देता हूँ। तो पहले आप पूरा वीडियो देखिए, तो कहीं ना कहीं बीच में मैं उसका डिस्कशन कर देता हूँ, उसका उत्तर बताता हूँ। मैं हमेशा बताता हूँ जब से मैं पूछ रहा हूँ। और ये भी मुझे उम्मीद है कि जिस तरह से मैं रोज़ाना एक प्रश्न आपको टेलीग्राम पे और जिस तरह से रोज़ाना मैं प्रश्न एक आज नए साल पे इसमें डालता जा रहा हूँ आपके लिए, जो आपको आपसे ही कमेंट्स के द्वारा पूछता हूँ, तो उम्मीद करता हूँ कि ये तरीका यूट्यूब का जो मैं कर रहा हूँ आपको बेहद पसंद आ रहा होगा। ज़रूर बताइएगा इसके बारे में, ठीक है। तो सत्रहवां प्रश्न और इसका सही जवाब मित्रों हो जाएगा मदसौर। देहाती बांस से बनाई गई गाड़ी चित्रित है मदसौर में। अट्ठारह नंबर प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे, प्रश्न संख्या अट्ठारह देखिएगा। अच्छा प्रश्न है ये भी, आज कुछ मिक्स कर दिया गया इधर उधर के प्रश्नों को। पूछ रहा है कि जहांगीर की अजमेर और मांडू यात्रा के दौरान उनके साथ कौन चित्रकार था? यानी मुगल बादशाह जहांगीर के जब यात्रा कर रहे थे, यात्रा करते थे, तो अजमेर और मांडू के यात्रा पे जब वो थे तो उस यात्रा के दौरान उनके साथ एक चित्रकार भी थे। तो वो चित्रकार थे कौन? बिशन दास थे, दौलत, मंसूर या मनोहर? ठीक है, अच्छा प्रश्न है और इस प्रश्न का अच्छा जवाब भी उम्मीद करता हूं कि आएगा।
मेरे उत्तर से पहले अठारह नंबर प्रश्न क्या कह रहा है कि मुगल बादशाह जहांगीर का जब दौर चल रहा था मुगलों में, तो उस समय जब वो यात्रा पे जाते थे तो उस यात्रा के दौरान अपने चित्रकार भी रखते थे। लेकिन यहाँ सवाल यह है कि अजमेर और मांडू यात्रा के दौरान, इसके अलावा एक और यात्रा थी अहमदाबाद, ठीक है, वहाँ भी वो चित्रकार मौजूद थे अहमदाबाद। तो या, या कह लीजिए कि अहमदाबाद, अजमेर और मांडू, इन तीनों जगह पे यात्रा के दौरान मुगल बादशाह जहांगीर कौन से चित्रकार उनके साथ थे इस, इस, इस सभी जगहों पे यात्रा के दौरान। तो अठारह नंबर प्रश्न और इसका सही जवाब हो जाएगा मित्रों मनोहर। कौन थे? मनोहर थे, ठीक है। उन्नीस नंबर प्रश्न को देखिए, प्रश्न संख्या उन्नीस क्या पूछ रहा है आपसे? कह रहा है कि निम्न में से किस कलाकार ने अजंता की प्रतिलिपि नहीं बनाई। ध्यान दीजिएगा, अजंता की प्रतिलिपि नहीं बनाई, कौन सा कलाकार है जिसने अजंता की प्रतिलिपि नहीं बनाई? एल एम गुप्त ने, के वेंकटप्पा, कुमार आर्चर, कूल आर्चर, ठीक है, या राम किंकर बैज। तो इनमें से आधुनिक कला में वो कौन सा कलाकार है जिसे, जिसने आधुनिक कला का वो कलाकार है जिसने अजंता की प्रतिलिपियां नहीं बनाई हैं, वो है कौन शख्स? तो इसका तो विकल्प देख के ही आप उत्तर बता देंगे कि राम किंकर बैज। वो मूर्तिकार थे, मूर्तिकार के दौर तौर पे ज़्यादा ख्याति प्राप्त थे वो, इसलिए राम किंकर बैज जो है वो अजंता की प्रतिलिपियां नहीं बनाया है, ठीक है। बीस नंबर प्रश्न को देखिएगा, प्रश्न संख्या बीस। बीस नंबर प्रश्न पूछ रहा है मित्रों, बारहमासा का सबसे ज्यादा चित्रण किस शैली में हुआ? बारहमासा सबसे ज्यादा चित्रण जिस शैली में हुआ बारहमासा का, क्या वो शैली पहाड़ी शैली थी, क्या वो बूंदी शैली थी, क्या वो राजस्थानी शैली थी, क्या वो गुलेर शैली थी? कौन सी शैली थी जिसमें सबसे ज्यादा चित्रण बारहमासा का किया गया? बीस नंबर प्रश्न और इसका सही जवाब हो जाएगा पहाड़ी शैली। क्या हो जाएगा राइट आंसर? पहाड़ी शैली। एक प्रश्न और है, इसके बाद आपका एक प्रश्न हम पूछेंगे, इसके बाद आपका जो प्रश्न है वो आपका प्रश्न होगा। पहले ये प्रश्न देख लीजिए, देवी देवताओं का सबसे ज्यादा चित्रण किस शैली में हुआ है? देवी देवताओं का सबसे ज्यादा चित्रण किस शैली में हुआ? ठीक है, इसके पहले क्या था कि बारह मासा का सबसे ज़्यादा चित्रण किस शैली में हुआ, लेकिन यहाँ क्या कह रहा है, देवी देवताओं संबंधित सबसे ज़्यादा चित्रण किस शैली में हुआ है? दक्षिणी शैली में, राजस्थानी शैली में, पहाड़ी शैली में या मुगल शैली में है? तो मित्रों फटाफट कमेंट्स करते जाइए, उत्तरों को सवाल कोई हो पूछ लीजिए, बेहिचक कला से संबंधित होना चाहिए, उसका जो है जवाब आपको जरूर दिया जाएगा अगले वीडियो में और पूरे शालीनता के साथ एक्सप्लेन के साथ दिया जाएगा, कोई भी डाउट होगा तो। और प्रश्नों की सीरीज जो नए हैं पीछे प्लेलिस्ट में जाके जुड़ के देख सकते हैं। ये जितने वीडियो मैं ये डाल रहा हूँ ये सब आपको प्लेलिस्ट में मिलेगा पीछे के भी। तो 21 नंबर प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा मित्रों वो हो जाएगा आपका पहाड़ी शैली। देवी देवताओं का सबसे ज़्यादा चित्र जिस शैली में हुआ वो पहाड़ी शैली थी। और अब आता है आपका सवाल, देखिएगा आपका सवाल आपके स्क्रीन पे है आपके लिए 22 नंबर काउंटिंग करके है ये। और आपका सवाल रिसेंटली क्वेश्चन पूछा गया है और मैंने पहले भी कहा है इस प्रश्न का उत्तर देने के बाद जिसको डाउट होगा गूगल सर्च करेगा, लेकिन उससे पहले ईमानदारी से इस प्रश्न का उत्तर देगा। सवाल यह है, हाल ही में किस प्रसिद्ध दृश्य चित्रकार का तिरासी साल की उम्र में, दृश्य चित्रकार थे, तिरासी साल की उम्र में निधन हो गया उनका। हाल ही में अभी प्रेजेंट टाइम में कुछ दिन पहले तिरासी साल की उम्र में एक प्रसिद्ध दृश्य चित्रकार का निधन हो गया। क्या वो अंजलि इला मेनन थी, क्या वो मोहम्मद सलीम थे, क्या वो सुबोध गुप्ता थे, या इनमें से कोई ऐसा कलाकार नहीं है जिसके बारे में ये जानकारी सही कही जाएगी। ठीक है, तो आपका सवाल है, करंट सवाल है कला का, और उम्मीद करता हूं कि पूरी ईमानदारी से इस प्रश्न का उत्तर देंगे। उसके बाद आप अपने आप को टेस्ट करिएगा गूगल सर्च करके, क्योंकि तभी माना जाएगा आपकी जानकारी को जब आप अपने सवालों को उत्तर देने के बाद फिर उसको ढूंढें। ठीक है, तो इस सवाल का उत्तर देने के बाद, ड्रॉप करने के बाद ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स बॉक्स में फिर इसका उत्तर ढूंढिएगा जिनको डाउट होगा, और जो कंफर्म होंगे उनकी तो कोई बात ही नहीं है। ठीक है, तो चलिए 22 नंबर सवाल बहुत ही बेहतरीन सवाल है। वो कौन सा दृश्य चित्रकार है जिसने तिरासी साल की उम्र में दुनिया को अलविदा कह दिया? इसका उत्तर आपको बताना है। और इसी सवाल के साथ हम आपसे लेते हैं विदा। कल फिर मिलेंगे इसी समय इसी टाइम लेकर कुछ और बेहतरीन प्रश्नों की सीरीज और आपका सवाल। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार, गुड नाइट।